साथियों नमस्कार, मेरा नाम डॉक्टर संग्राम पाटील है। इस वीडियो में मैं कोरोना की जो महामारी फैली है वह कब तक और किस तरह से नियंत्रण में आएगी, इसके विषय में जो वैज्ञानिक जानकारी है वह मैं आपसे शेयर करूँगा। तो साथियों, कोरोना की महामारी अब पूरी दुनिया में फैल चुकी है। यह कब तक नियंत्रण में आएगी, कब कोरोना खत्म हो जाएगा, इसके बारे में दो टर्म्स यूज करते हैं। वो एक टर्म जो है यह एलिमिनेशन है और दूसरी सप्रेशन है। एलिमिनेशन यानी उसको पूरी तरह खत्म कर देना, जैसे स्मॉल पॉक्स खत्म हो गया था, इसे चेचक की बीमारी हिंदी में कहा करते थे। और सप्रेशन का मतलब होता है कि उसको इस तरह लो ट्रांसमिशन कर देना, उसका प्रभाव जो है इतना कम हो जाए कि वह महामारी न रहे और हमारा जीवन जो है वह नॉर्मल तरीके से चल सके। तो सप्रेशन जैसे फ्लू का हुआ था, 1918 और 19 को स्पेनिश फ्लू का पैंडेमिक चला था और वह उस वक्त पैंडेमिक खत्म हो गया था, लेकिन फ्लू खत्म नहीं हुआ है, पर हमारा जनजीवन उससे अब ज्यादा प्रभावित नहीं होता है, इसे सप्रेशन कहते हैं। तो साथियों, थोड़ा इतिहास में जाकर देखते हैं कि स्मॉल पॉक्स की जो चेचक की बीमारी थी वह कैसे खत्म हो गई। यह दो तीन हजार साल पहले की बीमारी समाज में रही है, पूरी दुनिया में रही है और इसका मृत्यु दर जो था, केस फैटेलिटी रेट, वो बहुत ज्यादा हुआ करता था। लगभग 20 से 60 प्रतिशत एडल्ट्स इसमें मर जाते थे और बच्चे तो जैसे इन्फेक्शन हो, बीमारी हो, 80 परसेंट बच्चे मर जाते थे। 200 साल पहले जिस व्यक्ति ने इसका डिस्क्रिप्शन किया था उसने एक आशा जताई थी कि कभी ना कभी इस पर टीका आ जाए, वैक्सीन आ जाए और ये बीमारी खत्म हो जाए। और 1980 में मई महीने में जागतिक स्वास्थ्य संगठन ने चेचक की बीमारी को दुनिया से पूरी तरह एलिमिनेट करने का ऐलान किया। लेकिन इसके पहले जागतिक स्वास्थ्य संगठन WHO के नियंत्रण में और निगरानी में लगातार 30 साल तक वैक्सीन का प्रचार और प्रसार होते रहा और दुनिया के लगभग हर एक बच्चे को वैक्सीन दिया गया, तब जाके स्मॉल पॉक्स दुनिया से खत्म हुआ। अब फ्लू पैंडेमिक की बात करते हैं। 1918 और 19 में जब भारत अंग्रेजों के रेजिम के अंडर था, तब दुनिया में फ्लू का पैंडेमिक फैला था और यह लगभग 50 करोड़ लोगों को इन्फेक्ट किया था इस फ्लू ने। इसमें 5 करोड़ लोग मर गए थे, उसमें से डेढ़ करोड़ तो भारत के ही थे। इतिहास में जो लिखा गया है, जिन लोगों ने इसको देखा था वो बोलते हैं कि भारत के कई इलाकों में इतने लोग मर गए थे कि डेड बॉडीज को उठाने वाले भी कोई नहीं थे। जंगली जानवर और श्वापद आके मनुष्य के डेड बॉडी को खा रहे थे, ऐसे भी कुछ जगह पे रिकॉर्ड्स हैं।
तो ये पैंडेमिक जब आया था, उसके दो से तीन लहरें चली थी साथियों, और पहली लहर में जितने लोग नहीं मरे थे उतने दूसरी लहर में मरे थे, सेकेंड वेव में। तीसरी लहर के बाद 1919 में यह खत्म हो गया था। लेकिन 1919 में सिर्फ महामारी खत्म हुई थी, फ्लू खत्म नहीं हुआ। फ्लू तो हर साल सिर उठाते रहता है, वो समाज में जैसे कि हमेशा के लिए रहा है और हर देश में जब ठंड बढ़ती है, विंटर आता है, तो फ्लू के केसेस बढ़ जाते हैं। आज भी दुनिया भर में लगभग साढ़े छह लाख लोग हर साल फ्लू से प्रभावित होकर मरते हैं और संक्रमित होने वालों की संख्या लगभग एक अरब होती है दुनिया में। तो फ्लू पैंडेमिक तो खत्म हो गया, लेकिन फ्लू गया नहीं है और ये हर साल इसमें फ्लू के वायरस में चेंजेस होते रहते हैं, जिसे म्यूटेशन कहते हैं। तो उसका जो वैक्सीन दिया होता है वो उसी साल के लिए सिर्फ काम में आता है, अगले साल अलग अलग वैक्सीन देना पड़ता है और अलग अलग देशों में अलग अलग वैक्सीन की जरूरत होती है। तो अब आते हैं कोविड नाइन्टीन पर। कोविड नाइन्टीन को आए हुए अब आठ से दस महीने हो चुके हैं साथियों, और इसने अब तक रुकने का नाम नहीं लिया है। साथियों, मैंने शुरू में भी कहा था कि कोविड नाइन्टीन नियंत्रित करने के लिए चार प्रकार के मार्ग हैं जिनसे यह नियंत्रण में आ सकता है। पहला जो मार्ग है वह जब हमारे समाज के 60 से 70 प्रतिशत लोग कोविड नाइन्टीन के वायरस से संक्रमित हो जाएँगे, उससे समूह की प्रतिकार शक्ति बढ़ेगी, जिसे हर्ड इम्यूनिटी कहते हैं। उसके बाद इसकी महामारी होना या बड़ी समस्या होना खत्म हो जाएगा। दूसरा जो मार्ग है वह लस का, वैक्सीन का, टीके का। अगर 60 से 70 प्रतिशत लोगों को वैक्सीन दिया जाता है तो उसका फैलाव इतनी तेजी से नहीं होगा जैसे आज हो रहा है और यह महामारी की समस्या खत्म हो जाएगी। तीसरा जो मार्ग है जिससे कोविड नाइन्टीन का वायरस अगर बदल जाता है, इसमें म्यूटेशन होता है और बदला हुआ वायरस यह कम संक्रमित करने वाला या कम डेडली होता है, तो इससे भी महामारी की समस्या खत्म हो जाएगी। और चौथा जो पर्याय है उससे अगर हम अच्छी कोई दवा ढूंढ लेते हैं, जैसे हम लोगों ने टीबी पर ढूंढ निकाली है, एचआईवी पर ढूंढ निकाली है, तो यह महामारी की समस्या कम हो जाएगी। हालाँकि कोविड नाइन्टीन वायरस समाज में, देश में फैलता रहेगा, लेकिन हमारे नॉर्मल जो उद्योग है, हमारे जो डे टू डे लाइफ की एक्टिविटीज है, यह हम नॉर्मली चला सकते हैं। तो इन चार में से कोविड नाइन्टीन वायरस ने अब तक खुद को बदला नहीं है, म्यूटेशन तो ऐसे दिखे नहीं है जिससे हम कह सकते हैं कि यह निष्क्रिय हो जाएगा, निष्प्रभ हो जाएगा।
वैक्सीन आने में अब कुछ समय और बाकी है, तब तक हमको राह देखनी पड़ेगी। कोविड 19 पर कुछ दवाएँ असर कर रही है, लेकिन कोई ऐसी मैजिकल दवा जैसे मलेरिया में या टाइफॉइड में हम देते हैं, वैसी अब तक नहीं आई है। साथियों, मई महीने में यूनिवर्सिटी ऑफ मिनेसोटा अमेरिका की यूनिवर्सिटी है, इसके साइंटिस्ट के एक टीम ने ये प्रेडिक्ट किया था कि जिस स्पीड से ये प्रसारित हो रहा है कोविड 19 का वायरस, इस स्पीड से 60 से 70 प्रतिशत लोगों को संक्रमित अगर करना है तो उसको 18 से 24 महीने लगेंगे। तो इसका मतलब यह है कि कोरोना की महामारी इतने समय तक रह सकती है। इन्होंने इसके बारे में तीन प्रकार की पॉसिबिलिटीज प्रेडिक्ट की थी। पहले पॉसिबिलिटी के अनुसार कोरोना की अब जो चल रही है बड़ी वेव है और इसके बाद में और एक छोटी वेव आएगी, तीसरी भी वेव आ सकती है और उसके बाद 2021 के अंत तक कोरोना महामारी खत्म हो जाएगी। दूसरी जो उन्होंने पॉसिबिलिटी प्रेडिक्ट की थी उसके अनुसार अब की जो कोरोना की वेव है, लाट है, इससे भी बड़ी वेव आएगी, जैसे 2018-19 में स्पेनिश फ्लू की आई थी और वह ज्यादा संक्रमण करेगी, ज्यादा लोगों की जान लेगी और उसके बाद धीरे-धीरे कोरोना 2021 में खत्म हो जाएगा। और तीसरी जो पॉसिबिलिटी उन्होंने जताई थी उसके अनुसार पहली बड़ी वेव के बाद छोटी-छोटी लहरें आएगी जो कोई बड़ी नहीं होगी, इंपॉर्टेंट नहीं होगी। समाज से, देश और दुनिया से कोरोना की महामारी का असर कम हो जाएगा। हालाँकि कोरोना का वायरस फिर भी जिंदा रहेगा और उसका छोटे-मोटे तौर पर संक्रमण जारी रहेगा। तो साथियों, ये मई में कहा था इस यूनिवर्सिटी ने, लेकिन उस वक्त कोरोना का जो वैक्सीन है उसके बारे में कुछ भी पता नहीं था। अब तो हम जानते हैं कि काफी सारे कंपनियाँ जो है दुनिया में वह वैक्सीन प्रोडक्शन के फेज थ्री ट्रायल में जा चुकी है और अगले कुछ महीनों में हमें वैक्सीन मिल सकता है। तो वैक्सीन मिलने के बाद जब हम 60 से 70 प्रतिशत लोगों को वैक्सीन मिल जाता है तो इसका संक्रमण काफी कम हो जाएगा और ये महामारी भी जल्दी से रुक जाएगी। लेकिन ये सब वैक्सीन आने के ऊपर निर्भर करता है और उसके लिए हमें एक इफेक्टिव और सेफ वैक्सीन की राह देखनी पड़ेगी साथियों। तो इन सारी चीजों का हमारे लिए क्या मतलब है? तो साथियों, इसका मतलब यह है कि आज भी कोरोना यह काफी ज्यादा पैमाने पर संक्रमित होने वाला वायरस है। जिन लोगों में मेडिकल डिसीजेस है, बीमारियाँ है अलग-अलग किस्म की, उनके लिए यह जानलेवा साबित हो रहा है। अगर हम इससे बचाव नहीं करेंगे, इसको फैलाव नहीं रोकेंगे तो हाई रिस्क लोग है वह संक्रमित हो जाएँगे और बड़ी मात्रा में इन लोगों में डेथ हो जाएगी। तो हमें क्या करना चाहिए? इसके लिए मैं पंचसूत्री का एडवाइस करूँगा। ये पाँच सूत्र है, पाँच स्टेप्स है जो हमें अगले कुछ महीनों तक या अगले दो साल तक फॉलो करने पड़ेंगे। इसका पहला सूत्र है कि एट रिस्क जो लोग हैं, जिनको ज्यादा रिस्क है, उन्होंने खुद को बचाए रखना है, बाहर बिल्कुल ना जाए। अगर जरूरत हो और बाहर जाना ही पड़े तो मास्क लगाए, भीड़ में ना जाए।
दूसरा जो सूत्र है, भीड़ में न जाए और भीड़ का आयोजन भी ना करे। अगर आपको बाहर जाना ही पड़े तो ऐसे समय जाए, ऐसी जगहों पर जाए जहां भीड़ नहीं होती है, लोगों से दूरी बनाए रखे, दो मीटर की दूरी बनाए रखे। तीसरा जो सूत्र है वो आप जब काम की जगह पर काम शुरू हो जाएगा, नौकरी शुरू हो जाएगी, तो वहां पर लोगों से दूरी बनाए रखे। दूरी नहीं बनाए रख सकते हैं तो मास्क लगाइए, हाथ की हाइजीन रखिए और चेहरे को, आंखें, नाक और मुंह को हाथ लगाने की जो हमारी आदत है उससे बचिए। चौथा जो सूत्र है उसमें हम जब ट्रैवल करते हैं बस से, टैक्सी से, ऑटो से, उस समय हमें लोगों से बचना चाहिए, क्योंकि वह ऐसा समय है जब हम हमारा वायरस सांस, खांसी या छींक के द्वारा दूसरों को ट्रांसमिट करेंगे या दूसरों से वायरस लेंगे। तो ऐसे समय भी हमें मास्क, दूरी बनाए रखना, हैंड हाइजीन, इन चीज़ों का ख्याल रखना पड़ेगा। और पांचवा जो सूत्र है उसमें हमें अस्पताल और डॉक्टरों का एकदम स्मार्ट तरीके से इस यूज करना पड़ेगा। अगर आपको डॉक्टर से मिलने की जरूरत नहीं है, छोटी मोटी कोई बात है तो आप फोन पर सलाह लीजिए। लेकिन अगर आपको बुखार आ जाता है, नई खांसी डेवलप हो जाती है या कोई भी ऐसे लक्षण दिखते हैं जिसमें कोरोना के संक्रमण की पॉसिबिलिटी है, तो आप बिल्कुल देर न करें, आप आरोग्य अपना स्वास्थ्य यंत्रणा से संपर्क कीजिए। कोरोना की टेस्ट से डरने की जरूरत नहीं है। वैसे तो कोरोना से भी डरने की जरूरत नहीं है क्योंकि इसका मृत्यु दर बहुत ही कम है। और जल्दी से जल्दी कोरोना टेस्ट कराइए, जरूरत हो तो आइसोलेट कीजिए, खुद को क्वारंटाइन कीजिए और कोरोना से जल्दी बाहर निकलिए, खुद भी बचिए, दूसरों को भी बचाइए। तो हमें अगले कुछ महीने कोरोना के वैक्सीन की राह देखनी है और जब तक इसको असरदार वैक्सीन या असरदार दवाएं नहीं मिल जाती, हमें पंचसूत्री का पालन करना है। साथियों, मैं आशा करता हूँ कि इस वीडियो से आपको कुछ प्रैक्टिकल information कोरोना के महामारी के बारे में मिली हो। अगर आप इससे सहमत हो, आपको अच्छी लगी हो, तो आप ज़्यादा से ज़्यादा अपने साथियों और रिश्तेदारों में शेयर कीजिए। Take care, bye bye.